Hello guys, welcome to another video. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube channel को कैसे ग्रो कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा जिससे आपका YouTube channel रॉकेट की तरह उड़ सकता है। तो कृपया इस वीडियो को पूरा देखें, इस वीडियो को स्किप ना करें। हो सक अगर आप इस वीडियो को स्किप कर दोगे तो आपकी वीडियो वायरल नहीं हो पाएगी। मैं आपको यहाँ पर टिप्स देने वाला हूँ जिससे आपकी वीडियो भी वायरल होंगी और आपका चैनल भी बूस्ट होगा। तो गाइस पहली टिप्स हम स्टार्ट करते हैं। तो गाइस पहली टिप्स है कंसिस्टेंसी। तो आपको गाइस आपको अपने वीडियो अपने चैनल पर वीडियो की कंसिस्टेंसी बनाए रखनी है। जैसे आपको दिन में रोजना रोज़ाना एक वीडियो अपलोड करनी है या फिर हफ्ते में चार वीडियो आप ऐसे कर सकते हैं। आपको मतलब कि एक वीडियो आज डाल दी, एक वीडियो दो दिन बाद डाल दी, एक वीडियो तीन दिन बाद डाल दी। आपको वीडियो डालते रहना है अपने चैनल पर। आपको वीडियो डालते वक्त रुकना नहीं है। जैसे आपने एक महीने तक कोई वीडियो नहीं डाली, फिर एक महीने बाद डाली, आपको ऐसा नहीं करना है। ऐसा करने से क्या होता है गाइस, ऐसा करने से आपकी YouTube channel की रीच कम हो जाती है। YouTube आपकी वीडियो को कम लोगों तक रिकमेंडेड करता है, जिससे आपको भी प्रॉब्लम होती है, आपके व्यू भी नहीं आते और आपका चैनल भी बूस्ट नहीं हो पाता है। तो गाइस आपको अपने चैनल पर कंसिस्टेंसी बनाए रखनी है जिससे आपका YouTube channel ग्रो करे। अगर आप अपने चैनल पर कंसिस्टेंसी बनाए रखेंगे तो हो सकता है आपकी एक आध वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल भी हो जाए, जिससे आप पॉपुलर भी हो सकते हैं। तो गाइस चलिए चलते हैं सेकंड टिप्स पर। तो गाइस सेकंड टिप्स है आपको अपने ऑडियंस से हमेशा रिलेशन बना के रखना है। जैसे कि आपको अपने ऑडियंस को समझना है और उसके अनुसार ही उस वीडियो देनी है। आपको अपने ऑडियंस से पूछ पूछ पूछना है। अगर आप वीडियो में अपने ऑडियंस से पूछोगे कि मैं अगली वीडियो किस चीज़ पर लाऊं, तो ऑडियंस आपको आंसर भी देगी comment में। आपको उसी पर वीडियो बनानी है। तो गाइस नेक्स्ट टिप्स है फाइंड नीड। तो गाइस आपको अपनी जो ऑडियंस है उस उनकी नीड को फाइंड करना है कि वो क्या देखना चाहते हैं। वो एंटरटेनमेंट देखना चाहते हैं, एजुकेशन देखना चाहते हैं। आपको अपने ऑडियंस की नीड को फाइंड करना है कि वो हमसे क्या चाहते हैं, हम उनके लिए क्या कर सकते हैं। उनके लिए कोई कॉमेडी करते हैं। अगर आपका कॉमेडी का चैनल है तो कॉमेडी वीडियो डालो, अगर आपका एजुकेशन वीडियो तो एजुकेशन वीडियो डालो। ऐसे ही करके आपका भी जिस चैन जिस टॉपिक पर YouTube channel है उसी टॉपिक पर आपको अपने ऑडियंस को वीडियो डालते रहना है। तो गाइस नेक्स्ट टिप्स देने वाले हैं। तो नेक्स्ट टिप्स है ऑप्टिमाइज योर वीडियो. तो गाइस ऑप्टिमाइज वीडियो का मतलब है आपको क्या करना है गाइस, रोज़ाना रोज़ आप वीडियो डालेगो तो आपको हर एक वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बढ़िया एडिटिंग करनी है, जिससे आपकी वीडियो बनाने की स्थिति भी सुधर जाएगी। आपको बढ़िया से बढ़िया वीडियो बनानी है, एक से एक बढ़िया आपको रोज़ाना वीडियो अपलोड करनी है, जिससे आपका जो एडिटिंग का नॉलेज है वो भी इंक्रीज होगी। तो गाइस चलते हैं अगली टिप्स पर। तो गाइस अगली टिप्स है analyse your data, analyse your data. तो गाइस आपको अपने डाटा को एनालिसिस करके आपको उसी के अनुसार वीडियो बनानी चाहिए। जैसे कि मैं बता देता हूँ, जैसे मैं कंटेंट पर गया तो गाइस आप देख सकते हैं कि कौन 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 सी वीडियो मेरी सबसे ज़्यादा देखी गई है। आपको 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 वही वीडियो बनानी है।
Hello guys welcome to my YouTube channel. तो गाइस आज की।
मतलब कि देखिए शॉर्ट वायरल करके हज़ार सब्सक्राइब कंप्लीट कैसे करें, ये वीडियो मेरी बहुत ज़्यादा देखी गई है। तो और दूसरे नंबर पर ये, तीसरे पर ये, चौथे पर ये, ऐसे ही करके आप देख सकते हैं मेरी वीडियो पॉपुलर हैं। आपको ऐसे ही करके आपको अपनी जो है एनालिसिस करके आपको वीडियो डालनी है अपने यूट्यूब चैनल पर, जिससे आपकी पॉपुलैरिटी भी गेन होगी। तो गाइस आप देख सकते हैं कि मेरी पॉपुलर वीडियो में ये भी है, ये भी है और आई विल प्रमोट ये भी है। तो गाइस आपको भी ऐसे करना है। अगर गाइस अगर आप मुझे लाइव देखना चाहते हैं तो comment में बताएँ, जिससे मैं लाइव आकर आपके चैनल को फ्री में प्रमोशन करूंगा। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। आपको इन सभी बातों का विशेष ध्यान रखना है। आपको अपने चैनल की रीच बढ़ाने के लिए आपको कंसिस्टेंसी तो ज़रूर बनानी पड़ेगी। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमार हमको सपोर्ट करें। हमारे चैनल पर अभी तेरह सौ तीन ही सब्सक्राइबर हैं। आप इन सब्सक्राइबर को बढ़ाएं, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए बढ़िया से बढ़िया वीडियो लाता रहूं। तो गाइस इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें, जिससे और लोगों तक भी इंफॉर्मेशन पहुंच सके। तो गाइस अभी तक आपने हमारी पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो पुरानी वीडियो को भी देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you, have a nice day. मिलते हैं अगली वीडियो में।